जय यीशु। आशा करता हूँ आप ठीक हैं और आज के दिन में मैं आपके लिए प्रभु का प्रेम और प्रभु की शांति की कामना करता हूँ। आज प्यारे विश्वासियों, जब हम सुसमाचार पढ़ते हैं तो हम देखते हैं कि प्रभु हमसे आज्ञाकारिता चाहते हैं। प्रभु कहते हैं कि जो मेरे पिता की इच्छा पूरी करेगा, वो स्वर्ग में बड़ा माना जाएगा। वे हमसे उम्मीद करते हैं कि हम संहिता में जो कुछ लिखा है वो सबका पालन करें। अब ये ज़्यादा है। अब अगर आप सोचेंगे, अरे बाप रे, अब संहिता पूरी पढ़नी पड़ेगी, जितना सब कुछ लिखा है, हर चीज़ का पालन करना पड़ेगा, ये तो बहुत ज़्यादा है। लेकिन यदि हम पवित्र बाइबल हमने पढ़ी है या सुनी है तो हम जानते हैं प्रभु ने हमें दो अहम कमांडमेंट्स दिए हैं। दो बहुत ज़रूरी कमांडमेंट्स दिए हैं। संत मती के सुसमाचार में अगर हम पढ़ेंगे अध्याय 22 पद संख्या 34 से 40 में यदि हम पढ़ेंगे तो आप उन दोनों कमांडमेंट्स को वहाँ पर पढ़ सकते हैं। तो ईश्वर की इच्छा यही है कि अपने प्रभु ईश्वर को अपने सारे हृदय, अपनी सारी आत्मा और अपनी सारी बुद्धि से प्यार करो। दूसरी आज्ञा इसी के सदृश और इतनी ही ज़रूरी है कि अपने पड़ोसी को अपने समान प्यार करो। यदि हम प्रभु की इच्छा पूरी करना चाहते हैं, जैसा कि प्रभु आज हमसे चाहते हैं कि हम उनकी इच्छा पूरी करें, आज्ञाकारिता में बने रहें, ओबीडियंस में बने रहें, तो ये दो आज्ञाएँ हमें मानना और इसके अनुसार अपना जीवन जीना बहुत आवश्यक है, ज़रूरी है। सबसे पहले अपने प्रभु, अपने ईश्वर को सबसे बढ़कर प्यार करो। इसका सीधा अर्थ यह है कि कोई भी दो स्वामियों की सेवा नहीं कर सकता। तो यदि आपके जीवन में कोई और है जो आपका स्वामी बना बैठा है या कोई ऐसी चीज़ है जो आपका स्वामी बनी बैठी है, तो आइए हम प्रयास करें आज के दिन में कि हम उसे उस स्थान से हटाएँ और प्रभु को प्रथम स्थान दें। नंबर दो, अपने पड़ोसी को अपने समान प्यार करें। अब यहाँ पर दो बातें देखने वाली हैं कि अपने पड़ोसी को अपने समान प्यार करें। तो सबसे ज़्यादा ज़रूरी अभी ये है कि आप सबसे पहले खुद से प्यार करें। सबसे ज़्यादा अहम और ज़रूरी ये है आप सबसे पहले खुद से प्यार करें। ईश्वर ने आपको जैसा बनाया है वैसे रहें और खुद से प्यार करें, जीवन में संतुष्ट रहें, तभी आप खुद के समान अपने पड़ोसी को भी प्यार कर पाएँगे।
यह बहुत आवश्यक है क्योंकि हम हमेशा खुद को नीची नज़र से देखते हैं, मैं किसी काबिल नहीं हूँ, मेरे से कुछ नहीं हो पाता है, मैं बोल नहीं पाता हूँ, मैं गा नहीं पाता हूँ, मैं लिख नहीं पाता हूँ, और न जाने क्या क्या, मैं अच्छा बेटा नहीं हूँ, अच्छा पति नहीं हूँ, अच्छी पत्नी नहीं हूँ, अच्छी बेटी नहीं हूँ। हम अपने को हमेशा नीची नज़र से देखते हैं और अपने को छोटा समझते हैं, खुद को धिक्कारते हैं, खुद के जीवन को धिक्कारते हैं कि ओह मेरे पास कुछ नहीं है, मुझे कुछ नहीं आता है, मेरे दोस्त को देखो कितना अच्छा कर रहा है, मेरे पड़ोसी को देखो कितना अच्छे कर रहे हैं और मुझे कुछ नहीं आता। हम खुद को धिक्कारते हैं, खुद को कोसते हैं। गलतियां सभी से होती हैं प्यारे विश्वासियों, लेकिन यदि आप पश्चातापी हृदय के साथ प्रभु के पास आएंगे और आप प्रभु से क्षमा मांगेंगे तो आप विश्वास रखें कि प्रभु आपको क्षमा करेगा। और कितनी बार माफी मांगने की जरूरत है? सिर्फ एक बार। आप एक बार पश्चातापी हृदय से प्रभु के पास आएं और उससे क्षमा मांगें और फिर कभी वो पाप न दोहराएं और प्रभु आपको क्षमा करेगा। अब शैतान आपको अंदर ही अंदर झिंझोरेगा, ओ तुमने कितना गलत काम किया, तुम कितने बुरे हो, तुम कितने गंदे हो, अलग-अलग टिप्पणियां देंगे, लेकिन आपको ये विश्वास के साथ पलट कर कहना है, जो आपके दिमाग में जो आवाज़ होगी उसको पलट कर आपको कहना है कि प्रभु यीशु ने मुझे माफ़ किया है, मेरे गुनाहों के लिए उसने अपना अंतिम बहुमूल्य रक्त बहाया है और मेरे गुनाह उसके बलिदान से बड़े नहीं हैं, उसका बलिदान महान है और उसने मुझे माफ़ किया है। Full stop. आपको यही करना है और तब आप खुद से प्यार कर पाएंगे। कोई बात नहीं, जो भी आपसे गलती हुई, जो भी आपने गलत काम किया, किसी के खिलाफ कुछ भी किया, यदि आप पश्चातापी हृदय से प्रभु के पास आएंगे तो प्रभु आपको क्षमा करने को तैयार है, लेकिन आपको वो पाप दोबारा नहीं दोहराना है। एक बार पश्चातापी हृदय से प्रभु के पास आएं और उससे माफ़ी मांगें और फिर ये विश्वास करें कि आपको आपके पापों की माफ़ी मिल चुकी है और आप स्वतंत्र हो चुके हैं प्रभु यीशु के नाम में। और तब जब आप खुद से प्यार करना शुरू करेंगे तभी आप अपने पड़ोसी से भी प्यार कर पाएंगे। मैं आशा करता हूँ, उम्मीद करता हूँ कि हम प्रभु की इच्छाओं में आज्ञाकारिता के साथ बने रहेंगे, ओबीडियंस के साथ बने रहेंगे, अपने जीवन में ज़्यादा से ज़्यादा प्रयास करेंगे कि हम प्रभु की इच्छा को पूरी कर सकें। अपने प्रभु परमेश्वर को सबसे बढ़कर प्यार करो और अपने पड़ोसी को अपने समान प्यार करो, जिसका अर्थ ये भी है कि आपको खुद से प्यार करना है, तभी आप अपने पड़ोसी से भी प्यार कर पाएंगे। आमीन।